आज हम बात करने वाले हैं मूँ में बदबू आने के कौन से कारण है और इसे चुटकारा पाने के लिए 10 गहरेलू उपायों के बारे में तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास के बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। भले ही आपने महगे और अच्छे कपड़े पहने हुए हो और मेकब भी आपका परफेक्ट हो लेकिन मुँ की दुरगंद आपकी इस अच्छी खासी इमेज को मिन्टों में बर्बाद कर सकती है। दुरगंद आने के कौन से कारण है। जब आपकी पाचन क्रिया सही नहीं होती है तो इससे आपके मुँ में बदबु आना शुरू हो जाता है। जब आतों में खाना सड़ने लगता है तो ये बदबू का कारण बन जाता है कब जभी मूँ से दुरगंद का कारण हो सकती है इसके अलावा दांतों की सडन, पाईरिया या फिर दांतों और मसूडों के किसी बिमारी के चलते भी मूँ से बद्बू आना शुरू हो जाते हैं कुछ घरलू और असरदार उपायों से आप अपने मूँ की दुरगंद से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं उपाय नमबर एक, आप अपने दातों को दिन में दो बार अच्छे तरह ब्रश करके साफ करें टंग क्लीनर से जीब को साफ करना भी जरूरी है, खाने पीने की वज़ह से जीब पर एक परत जम जाती है जब बद्बू का कारण बन सकता है उपाय नमबर दो, किसी भी तरह की बिमारी, दान्द की बद्बू का इलाज कराने से पहले ये भी तै करने की बद्बू का कारण कहीं कोई गंभीर बिमारी तो नहीं है, वरना उपाय से आपकी बद्बू तो कम हो जाएगी लेकिन दान्द खराब होते रहेंगे और जिस बिमारी को रोका जा सकता था वो बढ़ जाएगा उपाय नमबर 3, ग्रीन टी का इस्तेमाल ग्रीन टी के इस्तेमाल से मूँ की बदबू को कम किया जा सकता है इसमें एंटि बैक्टेरियल कंपोनेट होते ही जिससे दुरगंद दूर हो जाती है उपाय नमबर 4, खूब पानी पीने पानी पीने से मूँ फ्रेश रहता है और दातों में फसे खाने के तत्व निकल जाते हैं जिससे मूँ में खाना सड़ता नहीं, मूँ बार-बार साफ होता रहता है जिससे दुरगंद नहीं आती उपाय नमबर 5, अनार की चाल, अनार के चिलके को पानी में उबाल कर उस पानी से कुली करने से मूँ की बदबू दूर हो जाती है उपाय नमबर 6 सूखा धनिया, सूखा धनिया भी एक अच्छा माउट फ्रेशनर है, सूखे धनिये को मुँ में रखकर चबाने से मुँ की दुरगंद दूर हो जाती है उपाय नमबर साथ तुलसी की पत्तियां तुलसी की पत्ति चबाने से मूँ की बदबू दूर हो जाती है साथ ही मूँ में अगर कोई घाव है तो तुलसी की पत्तियां उसकी लिए भी फाइदेमद होता है उपाय नमबर आट सरसो के तेल और नमक से मसाज हर रोज दिन में एक बार सरसो के तेल में चुटकी भर नमक मिला कर मसूडों की मसाज करने से मसूडे स्वास्त रहते हैं और बदभूपन अपने का खत्रा भी कम हो जाता है उपाय नमबर नौ लॉंग और सौफ का सेवन मुँ में लॉंग रख कर इसे चूसने से आप का बदभू कम हो जाता है साथ ही दांतों के दर्द में भी ये रामबन उपाय है सौफ चबाने से भी मुँ की दुर गंद दूर हो जाती है उपाय नमबर दस अमरूत की पत्तियाँ अमरूत की कोमल पत्तियों को चपाने से भी मूँ की दुरगंद बहुत हद तक कम हो जाती है अगर आप भी अपने मूँ की दुरगंद से परिशान हैं तो इन कुछ गरेलो उपायों को करके आप अपने मूँ की दुरगंद से हमेशा के लिए चुटकारा पा सकते हैं तो मिलते हम अपने नेक्स वीडियो के साथ